अब खबरे विस्तार से मीडिया पर्शन को कानून की पूरी जानकारी होने के लिए पुलिस बिवाग के सहयोग से एक दिपसीय वर्कशाप का आयोजन हमीर बबन में किया गया वर्कशाप के दोरान मीडिया पर्शन को कानून की पूरी जानकारी होने के लिए पुलिस बिभाग के सहयोग से एक दिपसीय वर्कशाप का आयोजन हमीर भवन में किया गया वर्कशाप के दोरान स्पी हमिरपूर अर्जित सेन, डी स्पी रेनु शिर्मा विशेश दोर पर मोजूद रहे बर्कशोप के माधम से भारती दंड सहिंता के विभिन एक्टनों की विस्तिर जानकारी मीडिया पर्शन को दी गई बर्कशोप के माधम से समाचार बनाते समय किन साबधानियों का ध्यान रखा जाए इस पर भी चर्चा की गई स्पी हमिरपूर अरजित सेन ने बताया कि मीडिया पर्शन के लिए कानून पहलूँको बताने के लिए बर्कशोप में जानकारी दी गई है और बर्कशोप के माधम से बताया गया है के समाचार बना तिसमय किन बातों का ध्यान रखें ताकि कानून के दायरे में रहकर समाचार बनाय जाएं उन्होंने बताय के भविश्य में फिलहाल जिला प्रमुक के पतरकारों को वर्कशोप में जानकरी दी गई है बाद में जिला भर के बाकी पतरकारों को भी ऐसी वर्कशोप में शामिल किया जाएगा आज हमने हमिर्पुर शहर में सारे मीडिया परसंस के साथ एक वर्क्शॉप और्गनाईज की है जिसको हमने नाम दिया है वर्क्शॉप ओन लीगल अवेरनेस फॉर मीडिया परसंस इसमें हमारा मेरा दायत यह है कि कई बार मीडिया परसन से हमको इस तरह के सवाल आते हैं कि इस कानून के अंदर क्या प्रावदान है कई बार अडियूर्ट का एक difference रहता है पुलिस डिपार्ट्प्मेंट में और मीडिया में खासकर जो रिपोर्ट करते हैं तो उनको हम क्लियर कर रहे हैं अपने हमारे यहां law officer मेडम है और पुलिस के DSP मेडम है जो इस वर्कशॉप को और्गनाइज कर रहे हैं यह शौट दो धाई गंटे की वर्कशॉप है छोटी क्योंकि व्यस्ताएं मीडिया पर्सेंस की भी काफी रहती हैं तो हम एक तो इसमें discuss करने वाले हैं क्या legal aspects है Supreme Court High Court की क्या दिशा निर्देश है जिसके अंतरगत क्या report कर सकते हैं क्या ने report कर सकते हैं उसके अलावा हम policing point of view से POCSO Act, IT Act और इस तरह के कई जो नए और ऐसे नए acts बने हैं या notifications आई हैं उनके बारे में चर्चा करना चाह रहे थे इस department की और police की कारे परनाली की भी understanding जनता के पास नहीं होती तो क्योंकि media persons जो है एक जनता की आवाज हैं और वो जनता का message हम तक और हमारा message जनता तक पहुंचाने में एक बहुत एहम भूमिकाने बाते हैं तो इसलिए हमने यह organize करने का decision लिया कुछ media persons की भी यह demand थी कि इस तर security और improve हो और हमारे को एक feedback जो जनता की तरफ से मिलता है या हमारे superiors को जो मिलता है वो भी एक साकरात्मक और एक positive change लाने वाला मिले तो यह उदेश है था इस workshop का दूसरा एक और हमको काफी feedback भी मिल रहा है जो media persons और उनके वरिष्ट जनलिस्ट आया है यह इस workshop को attend करने के ल लग लग जगाओं पर तो हम future में भी subdivision लेवल पर या जैसे हमारा हो सके तो हमीर भवन जो हमारा हमीरपूर में है वहां पर हम district के सारे media persons को भी involve करेंगे इसमें तो यह जारी रहेगा अभी तो एक शुरुवात है पहली और response काफी अच्छा रहा है media persons की तरफ से भी तो हम future में भीस को जारी रखेंगे